Hlo Guyz, क्या आप भी अपने whatsapp में chat lock करना चाहते हैं? अपने किसी भी फ्रेंड की अगर आप chat lock करना चाहते हैं तो आज की इस video में दोस्तों मैंने आप सभी फ्रेंड को सिखाया कि whatsapp में chat lock को कैसे करते हैं। तो इसके लिए दोस्तों बहुत ही ईजी स्टेप इस video में मैंने आपको बताई है। आपने दोस्तों अपने मोबाइल में क्या करना है, whatsapp एप्लीकेशन को सबसे पहले ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों जिस भी फ्रेंड की आपको चैट को लॉक करना है उस फ्रेंड की चैट को आपने ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों ऊपर आपको उस पर्सन का नाम देखने को मिल जाता है जिस फ्रेंड की चैट को आपको लॉक करना है। अब आपने क्या करना है, इस जो नाम को देखने को मिल रहा है इस पर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करना है। इसके बाद दोस्तों नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाती है चैट लॉक। अगर आपके दोस्तों whatsapp में ये ऑप्शन नहीं देखने को मिल रही है अभी तक तो आपने क्या करना है, प्ले स्टोर में जाना है और वहां पर जाकर अपने whatsapp एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपके भी whatsapp में ये चैट लॉक की ऑप्शन आ जाएगी। आपने क्या करना है, चैट लॉक के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर दोस्तों lock this chat with fingerprint की आपको ऑप्शन देखने को मिल जाती है। सबसे पहले दोस्तों आपने एक काम कर लेना है, आपने दोस्तों अपने मोबाइल में जाकर सबसे पहले फिंगरप्रिंट जो आपका होता है मोबाइल का उसको अनेबल कर लेना है। अनेबल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपने क्या करना है, जो ये ऑप्शन आपको देखने को मिली है इसको आप अनेबल करेंगे। अनेबल करने के बाद यहाँ पर दोस्तों स्कैन your fingerprint की आपको ऑप्शन आ जाती है। यहाँ पर दोस्तों आपने अपनी फिंगरप्रिंट को स्कैन करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर व्यू वाली जो आपको ऑप्शन देखने को मिली है इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते दोस्तों आपका जो ये फ्रेंड होगा इसकी चैट यहाँ पर लॉक्ड हो जाएगी। ऊपर दोस्तों यहाँ पर आप पढ़ भी सकते हैं। ऊपर आपको एक सेक्शन देखने को मिल जाता है लॉक्ड चैट्स का। यहाँ पर दोस्तों अगर आप इसको ओपन करना चाहेंगे चैट लॉग्स को तो यहाँ पर सबसे पहले क्या करना होगा, आपको अपना दोस्तों जो फिंगरप्रिंट आपने ऐड की है तब दोस्तों आपका ये चैट लॉक ओपन होगी। जब आप अपना फिंगरप्रिंट यहाँ पर ऐड कर देंगे फिर दोस्तों आप अपने उस फ्रेंड की चैट को पढ़ सकती हैं। दोनों का यहाँ पर दोस्तों आप यूज कर सकते हैं, फिंगरप्रिंट का भी यूज कर सकते हैं और दोस्तों जो आपके मोबाइल का पैटर्न होता है उसको भी यहाँ पर आप यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों इस video को देखने के बाद आप, आप अपने whatsapp में किसी भी फ्रेंड की चैट को लॉक कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों इस video को देखने के बाद आपको बहुत ज़्यादा हेल्प हुई होगी और दोस्तों आप अपने whatsapp में चैट लॉक करना सीख गए होंगे। video अगर दोस्तों पसंद आई है तो video को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि दोस्तों इसी तरह के इंटरेस्टिंग video के नोटिफिकेशन आप सभी तक सबसे पहले पहुंचते रहें।